हेलो फ्रेंड्स दिस पी के सर्मा एंड यू आर वाचिंग मी और यूटुब चैनल आयांस लर्नर एकेडमी फ्रेंड्स जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इंजिनिरिंग ड्रॉइंग की क्लास चल रही थी इसके अंतर का फ्रेंड्स हम लोग देख चुके थे आपका इंस्ट क्रिप्सन बॉक्स में दे रख्या है वहाँ पर जाइए और उस वीडियो को देखिए फिर इस वीडियो को देखिएगा फ्रेंड्स आपको इस वीडियो का लिंक जो है आई बटन पर भी मिल जाएगा या फिर इस वीडियो के इंड स्क्रीन पर भी मिल जाएगा वहाँ से बीडियो को देख सकते हैं जैसा कि आप लोग देखी चुके होंगे कि हमारा जो आज का टापीक है वह इन्स्ट्रूमेंट बॉक्स Scale, Pencil, Protector चार इंस्ट्रुमेन्ट आज हम लोग देखेंगे सथ इंस्ट्रुमेन्ट जो रह जाएंगे उसको अगली वीडियो में देख लिया जाएगा जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि एक दो दिन से वीडियो नहीं पढ़ रही थी फ्रेंड्स थोड़ा सा टेक्निकल प्रोग्लम हो गया था मेरा माइक डिश्टर्ब हो गया था इसलिए वीडियो नहीं पड़ पा रही थी माइक सही हो के आए आज से वीडियो पढ़ेंगी फ्रेंड्स आपको करना क्या आ है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और वेल आइकन को प्रेस कर लिजिए ताकि जब भी मैं वीडियो डालूं आपको तुरंध पता चल जाए फ्रेंड्स थोड़ा सा टेकनिकल प् box किया होता है एट लिए इंस्ट्रुमेंट बॉक्स में वांक्स में होता है तो सब्सक्ते क्रिए हुद्ध के अंदर क्या होते हैं इनका परियुक जो है ड्राइंग में किया जाता है ठीक है तो देखते हैं तो देखिए यहां पे दिया गया है एक वान टू थ्री फोर फाइब सिक्स सेवन एट नाइन टेन एलेवन ट्वेल्ड टूस आपको दिखाए गया है तो देखते हैं फ्रेंट्स कौन-कौन से टूल आपके एंस्ट्रिमेंट बॉक्स में मुप्तिं और यह देखि जो सबसे पहला जो इंस्ट Kylie टूल होता है रूप साइज कंपास सिर्पाफ दूसरा नुबर से लार्ग साइड डिःडर धर्ण नंबर जो हता है स्माल बूग यह फॉर्थ नूमबर होता है । इस्माल इंक बू इपकार से कित अमधि नुमरे जो तरह है स्माल वार डिवाईडर, धिर Cling नंबर लैंथनिंग बार सेवेंथ नॉमर टेंथा नॉमर एक्सक्ड नीनग्र केस्ट तो लाइन और को भूल्डर को कुरोख वील होता है और ट्वेलध नमर जो ता है लीड गेस्ट होता है जिस में देख है नोट दिया है कि our instruments are made of silver coated with nickel मतलब कि silver की coating की गई होती है steel पे steel के बने होते हैं और इस पे silver की coating की होती है किसके साथ nickel के साथ the parts like divider divider होता है rolling pin होता है screw होता है spring जो होता है वह हार्ड इस्टील के बनाये जाते हैं हार्ड इस्टील ताकि यह घीसे ना और प्रॉपर्ली बॉर्क कर सके तो देखते हैं फ्रेंट्स यह एके करकर देखेंगे सब से पहुचा देखिए गाल आर्ज साइसे कोंपस है यह आपका चुद पाला इंस्टूमेंट है वह यह भाफ साइस कंपस लार्ज साइज कॉम्पस इसकी लेंग से जो jest 150 mm है इसमें देखे फ्रेंड्स इसके पार्ट्स क्या है यह पेज होता है और यह दूनों लेग होती है ठीक है फ्रेंड्स यहाँ पे एक तरफ पिन रहता है और दूसरी तरफ क्या करते है पेंसल पिन रहती है सब एक तरफ पीन रहती है दूसरी तरफ पेंसल पीन रहती है पेंसल लगाया जाता है यह वाला जो पार्ट है यह लेंथनिंग बार है यह वाला जो है लेग होता है लेग में जो पार्ट है लेंथनिंग बार है और यह क्या है प्रेंसिल लेग है इसका यूद्ब क्या होता है धेकिए फैंटस इस जो लाइज साइज सरकील होता है इसका जो वन होता है जू ड्रा लार्ज साइज सर grad are large एère सरिद के तो जार है है तलब की बड़े चाप सोब को खीछने में और बड़े बृत कि खीचने में इसका प्रियोग किया जाता है अगला देखिए इसमें दिखाया भी गया है कैसे खीचा जाता है very large circuit by using lengthening बाख यह देखिए दिखाया गया पैसे चलाते हैं पेज को पकड़के हम लोग क्या करते हैं क्लाक वाइज डायरेक्शन में इसको गुमाए जाता है जब आपका जो है काफी बढ़ा हो तो इस फ्रकार पकड़के दोनों हाथों से पकड़के आपको प्रकॉस को घुमाना रहता है ठीक है तो अगला टूल्स देखते हैं अगला टूल्स हमारा क्या है इसमें दिखाया गया है कि जो एड्जेस्मेंट है लीड और पॉइंट का क्या होता है लीड और पॉइंट के एड्जेस्मेंट में एक मिलिमीटर का गया प्राना चाहिए एक मिलिमीटर चित्र में दिखाया गया है लीड कितना बाहर होनी चाहिए है आठ मिलिमेटर और आपका जो पॉइंट है कितना बाहर होना चाहिए 9 mm इसको आप लूप देख लीजिए गा यह जो हमारा अगला टूल है फ्रेंट्स वह है लार्ज साइज डिवाइडर दूसरा नमबर टूल है लार्ज साइज डिवाइडर लार्ज साइज डिवाइडर लार्ज साइज डिवाइडर यह आपका page है, यहाँ पे pivot लगा है, ठीक है friends, यह दोनों लेग है, और दोनों ही लेग में क्या रहता है, point लगा रहता है, friends, जो divider है, divider का क्या उप्योग होता है, divider का जो सबसे पहला उप्योग है, किसी भी line को क्या करना है, divide करना है, to divide line, to divide line, किसी भी रेखा को क्या करना, चाये वो वक्र हो, चाये सीधी रेखा हो, उसको कुछ भागों में बाटना है, या फिर विभाजित करना, दूसरा जो वर्क होता है, to transfer dimension, to transfer dimensions, मतलब कि बीमाओं को या फिर मापों को अस्थान आंसरित करने में, ड्राइंग सीट पर जो बीमाएं बनी रहती हैं, उसको एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर transfer करने के लिए, या फिर दूसरे पार्ट पर बनाने के लिए इसका परियोग किया जाता है, ठीक है फ्रेंट, तो यह divider के आपके उपयोग से, आगे चलते हैं, यह दिखाया गया है, कि कोई रेखा डिवाइड की गई है, तो इसमें कितना error है, अगर divider से डिवाइड किया जाएगा, तो आपका exact dividing होगा, exact जो है, बिलकुल correct, correct line को divide किया जाएगा, आपके इतना error हो गया है, line को drag, divide किया गया है, तो अगला tools देखते हैं friends, अगला जो tools है friends, वो है drop compass, drop compass, third number जो tool है, drop compass, friends, drop compass भी compass ही होता है, इसका जो उपयोग है, main group से इसका उपयोग क्या होता है, to draw, to draw very small size circle, small size circle, or arc, सब यह जो drop compass है friends, यह drop compass है, इसका उपयोग क्या है, बहुत छोटे arc, या फिर circle को ड्रा करने के लिए, इसका प्रियोग किया जाता है, friends, यह जो है, rivet hole और head को बनाने के लिए प्रियोग मिलाया जाता है, rivet hole, rivet hole, या फिर, जो head होता है, rivet का, उसको बनाने के लिए इसका प्रियोग किया जाता है, कि इसका drop compass का, याद रखिएगा friends, parts वही हैं, इसके भी, आगे चलते हैं, इसमें देखिए friends, small size compass दिखाएगा है, सबसे पहला जो compass है, small ink bow compass, small bow compass, small size compass, sorry, divider, फिर, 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 तो तीन आपके दो compass दिखाएगा है, उप्योग होई है, small size का जो circle है, लेकिन इनकी जो size होगी, थोड़ा सा क्या होगी, ज्यादा होगी किस से, drop compass से, drop compass इस प्रकार बनाया गया होता है, कि point और lead बिल्कुल चिपक जाते हैं, लेकिन इसमें क्या रहता है, कुछ gaping रहती है, इसका भी प्रयोग जो है, छोटी line name को divide करने में, या फिर, छोटी विमाओ को अस्तानांतित करने में किया जाता है, इसमें देखिये, friends, क्या रहता है, इंक रहता है, इसमें pencil point की जगँपे, pencil की lead की जग पे, इंक रहता है, इसमें देखिये, आपके 3 टूल यह हो गये, इंको instrument box में दिखाया गया था, तो instrument box में यह आपके कुछ tools हैं जो होते हैं अभी आपको बताये गया है यह देखिए यह तीन tools अभी आपको दिखाये गया है ठीक फ्रेंट्स लास्ट में यह आपका जो है यह जो है आपका क्या बोलते हैं यह divider है यह ठीक फ्रेंट्स तो आगे चलते हैं प्रेंट्स हम अपना अगला tools देखते हैं अगला जो दिया है extension बार दिया है या फिर ruling ruling pain दिया है जो ruling pain होता है फ्रेंट्स चित्र में दिखाया गया है यह आपका ruling pain है ruling pain क्या करता है यह इसका उप्योग straight line को खिचने के लिए किया जाता है इसे लिए इसको liner भी कहते हैं क्योंकि यह रेखा खिचने के लिए प्रियोग किया जाता है यह इंक इंक होला होता है इसमें आपका लीड नहीं होती है इसमें इंक होता है यह इंक के माध्यम से इंक के माध्यम से आपका क्या करता है जो है रेखाओं को यह खीचता है इसलिए इसको पेन कहते हैं क्योंकि यह रेखाओं को खीचता है ठीक है फ्रेंट्स आगे देखते अगला जो दिया है अगला जो दिया है holder corp will और lead case और फ्रेंड ये देखिए आपका holder corp will है इससे क्या करते हैं lead को sharp किया जाता है और दूसरा अगला दिया है lead case ये देखिए lead case है इसमें क्या रहता है lead रहता है इसमें कोई बहुत समझने वाला हो नहीं है इसमें lead छोटी-छोटी lead रहती है और ये देखिए 9th number पर एक दिया था extension bar इसको मैं छोड़ दिया था आज देखिए 9th number पर दिया extension bar ये देखिए extension bar है जहां पर हम जब circle बड़ा circle खीचते हैं या फिर बड़ा circle खीचते हैं तो lengthening बार लगाते हैं तो हमें एक तरफ extension बार भी लगाना पड़ता है ठीक है इस्केल देखते हैं फ्रेंटस क्या होता है किचेल क्या होता है एक इंडारेक्ट मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है आपको थियोरी में भी पढ़ाया गया था देख सकते हैं आप लोग वीडियो में प्ले लिस्ट उसकी पड़ी है आप लोग जाके देख सकते हैं मेजरिंग एंड मेजरिंग टूल में मेजरिंग टूल वाले चेप्टर में तो इसकेल है एक indirect measuring instrument होता है ड्राइंग में क्या होता है कुछ parts बड़े होते हैं कुछ parts छोटे होते हैं तो उसी के हिसाब से एक ratio बनाया जाता है रेसीओ के हिसाब से हम लोग drying को बनाते हैं इसां नहीं है कि कोई body drying है तो उसके लिए हम बहुत बड़ी seat लेंगे, और चोटी ड्राइंग seat है, तो उसके लिए चोटी ड्राइंग है, तो बहुत चोटी ड्राइंग लेंगे, हम लोग क्या करते हैं कि अपनी ड्राइंग seat पे बड़ी object या छोटे object को, एक ratio में बदल कर बना लेते हैं तो ये जो ratio होता है इसे ही scale करते हैं जो ratio होता है वही आपका scale का लाता है ये देखिये friends छितर दिखाया गया scale का तो ये friends full size scale है इसमें ratio क्या है 1s to 1 है मतलब कि ratio में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है हमारा जो object था, average था इसलिए इसकी ratio में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है तो friends इसी यादार पर ratio के यादार पर scale जो होती है तीन तरह की होती है एक full size scale full size scale जिसा के चितर में दिखाया गया है दूसरा होता है reducing scale reducing scale और third number होता है enlarging scale enlarging scale friends reducing scale में क्या होता है बड़े size को छोटा करके drying seat में बनाया जाता है जबकि enlarging scale में क्या होता है आप लोग क्या करते हैं छोटे object को बड़ा करके बनाया जाता है friends एक एक करके हम लोग देखते हैं इसका देख दिया गया है यह देखिया आपका scale है full size scale में जो ratio रहता है को आपका 1s to 1 होता है आपको scale का एक chapter भी पढ़ा जाएगा उसमें आपको clearly समझ में आ जाएगा कि ratio क्या होता है इस ratio को RF बोला जाता है तो अभी मत इसको याद रखे आपको बताया जाएगा तो ratio क्या होगा 1s to 1 होगा किसमें front full size scale में reducing में क्या होता है ratio 1s to 2 मतलब भटेगा 1s to 2, 1s to 5, 1s to 10, 1s to 20, 1s to 25, 1s to 50, 1s to 100 जबकि enlarging में क्या होता है 2s to 1, 5s to 1 मतलब कि बड़ी संख्या पॉले रहेगी और 1 क्या रहता है बाद में रहता है किसमें friends enlarging scale में तब ही आपकी क्या होती है जो hardness है sorry जो size है क्या होती है वो बढ़ जाती है मतलब कि उतने गुना बड़ा बनाया जाता है जैसे 10s to 1 है तो 1 का 10 गुना बड़ा चितर आपको बनाया जाएगा 5s to 1 है तो 1 का 5 गुना बड़ा इसमें क्या होगा 1 का 2 गुना छोटा मतलब 0.5 जिसे दो 2 mm लंबाई है तो उसको 1 mm कर दिया जाएगा यह दस mm है तो 5 mm कर दिया जाएगा किसमें रिड्यूसिंग में लारजींग में क्या होगा फ्रेंब्स धो मिलीमेटर लंबाई है तो 20 हो जाएगी दूसरे रसी उकार्डिंग 10 हो जाएगी सब्सक्राइब लेकिन बना दिया जाएगा उसको बड़ा कर गए ठीक है फ्रेंट्स तो यह हमारी स्केल होगे यह एक अनुपात होती है इसी अनुपात में हम लोग क्या करते हैं की ब्राइंग को उतना बड़ा उतना छोटा या फिर सेलूल्ट की अठीक शेल्लाइड की तब Ciudру की इसफिक मेटल को बनाई जाती है ठीक है फ्रेंट्स आगे देखते यह फ्रेंट्स पेंसिलश болv पेंसिल क्या होता है फ्रेंट्स यह ड्राइंग बनाने के काम आती है यह जो है ड्राइंग बनाने के काम आती है ठीक है फ्रेंट्स पेंसिल की सहायता से ही हम लोग क्या करते हैं ड्राइंग को बनाते हैं ठीक है फ्रेंट्स दिखाई गई है यह देखिए पेंसिल का सेक्षन दिखाया गया है यह पेंसिल है यह पेंसिल दिखाया गई है तो पेंसिल क्या होता है यह ड्राइन बनाने में प्रयूक्त होती है मुख्य रूप से तो प्रेंसिल जो टाइप साफ पेंसिल है इसको टाइप साफ पेंसिल नहीं कहते है इसको ग्रेड आप पेंसिल कहते हैं ग् एक hard pencil दूसरा होती है medium pencil और तीसरा जो होती है वो होती है आपकी soft pencil ठीक है friends देखिए pencil जो है pencil के अंदर जो लिखने वाला material होता है वो चार पदार्थों से मिलके बना होता है पॉला नमबर होता है lead दूसरा जो होता है graphite graphite तीसरा नमबर होता है kaolin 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 और चौथा नमबर होता है clay pencil की जो lead होती है चार पदार्थों से मिलके बनाई जाती है lead से graphite से kaolin से और clay से pencil के grade का निरधारण जो है kaolin की मातरा पर ही निरभर करती है kaolin जो kaolin material होता है इसी की मातरा पर आपका pencil का grade निरभर करता है जैसे जैसे kaolin की मातरा हम लोग बढ़ाते है pencil वैसे हाड होती जाती है और जैसे जैसे kaolin की मातरा कम होती है pencil जो होती है soft होती जाती है friends hard जो pencil होती है देखिए कितनी pencil होती है hard में friends जो hard pencil होती है medium pencil होती है और soft pencil होती है इन सब में क्या होता है 6 pencils होती है 6 pencils जो hard pencil होती है उसमें आपका 4H से 4H, 5H 6H, 7H 8H और 9H 5H 6H 7H और 8H और 9H मतलब देखिए 3-3-6 6 pencils होती है किसमें hard pencil में और इसका जो उप्योग है fine line पतली रखाऊं fine line और जो आपका fine line और clear line fine line और clear line खिचने के लिए इसका परियोग किया जाता है किसका friends hard pencil का जो medium pencil होती है इसमें आपका देखिए friends yach 2 yach 3 yach hb और yach और जो होता है इसके बाद b तो आपका medium pencil में आपका क्या हो जाता है इसका जो है इसका प्रियोग किया जाता है इसके बाद friends होती है आठारा नॉममर होती है और िंसिल में कितने पदार्थ होते हैं लीड ग्रफाॆइट काॉल इन और के लिग पर चोनि आपके अपर चोनि में ंपन त्चाु और योआप याच का मतलब होता है हाड़नेस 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 बीज स्टैंड पोर ब्लैकनेस ब्लैकनेस और यॉप होता है फाइन या पिर फ़र्म जो यहोफ ग्रीण की पेंसिल जो होती है फ्रेंड्स फाइन वरक के लिए मतलब इसकी जो लाइन बनाने के इसका जो प्टवाइंट है इसको हमं Hist situations आधिकछ कर सकते हैं ठीस सकते हैं हम लोग बहुत पत्ली रखाएं खिज सकते हैं तरभ प्रेस्ट है यह दिखा गया है यह इंजिनेरिंग इंजिनिरंग स्तुडेंट के द्वारा याच टू यच और HB Pencil का इस्तेमाल किया जाता है जो इंजिनिरिंग स्टूडेंट होते हैं यच टू यच और HB Pencil का रियूप करते हैं यह फ्रेंट देखिए आपका Pencil का Cross Section दिखाया गया है यहां पर देखिए 9H, 8H, 7H, 6H यह फ्रेंच भी और जो है दिखाया गया है 9H सबसे hard edge pencil होती है और जो 7B होती है सबसे softest pencil होती है आप देखेंगे fence package की age किस प्रकार होती है बेंसिल की धो घूते है एक जो होती है चीजालख आप दूसरी जो होती होती है वे होती है pontical aid चीजालष capsule और कॉनिकल एज पेंसिल को सबसे पहले 35 mm लंबाई तक छील लेते हैं उसके बाद जो लीड वाला हिस्सा रहेगा वह फाइब मिलिमेटर रहेगा चीजल एज में क्या रहेगा फ्रेंड यह देखे 35 mm छीलेंगे लेकिन यह देखे छीलने की स्टाइल बदल जाएगी पेंसिल को क्या जाएगा मतलब सार्प किया जाएगा और पांच मिलिमेटर उसकी चीजल एज रहेगी सी जलेच कैसी होगी यह दिखाया गया है और देखे पेंसिल को सार्पर करने के लिए हम लोग सेंड पेपर का प्रियोग करते हैंसर पैरिंद पेपर है आपको रिद्त बदाय भी वह क्या है? वह है sand paper देखे pencil and sand paper तो या फिर उसको sand paper black भी बोला जाता है तो देखते हैं pencil के आगे यह रहा कैसे pencil को और सवर्प किया जाता है यह देखेए यहां ऊपर चीजल एज Pencil को सार्प करशन के लिए दिखाया गया है जब कि आपका पीछे दिखाया जो गया है वह हो लेज सबस्टेकर और देखेंग फ्रिएंस प्रोटेक्ट्र maltक्रत्र किया करता है यह एक ihan gorgeous मेर만as कि आपको 60 स्क यह बताया था सेटी स्कार किया करता है पूछ एंगिल कोई हीला ड्राह करता है रटाए एंदर ह pos这样 फिरेंटr ही थो कि यह लीमिटेड इंगीर को ग्लwe ा करता है कौन कौन से सैटीसकार करता आपको बताया गया था लेकिन अगर आपको जोर्रत पड़ जाए किसी भी एंगिल को कोई भी एंगल एक दो डिगरी तीन डिगरी चार डिगरी पाँ डिगरी दर डिगरी कोई भी एंगिल ड्रा करने की अगर आवसेक्ता पड़ जाए 180360 के बीच में तो उसके लिए हम प्रोटेक्टर है आपका मेटल का या फिर जन्रली जो है ट्रांस्पारेंट सेलुलॉइट का जो प्रोटेक्टर है जो प्रोटेक्टर होता है प्रियोग में लाया जाता है ठीक है फ्रेंड्स ड्राइंग में सेलुलॉइड का जो प्रोटेक्टर है प्रियोग में लाया जाता है प्रोटेक्टर फ्रेंड्स तीन तरह का होता है एक रेक्टेंगूलर प्रोटेक्टर तुसरा सर्कूलर प्रोट तो मैं एक एक करके दिखा दे रहा हूं यह आपका जो है α नमबर है Wikas होता है इसलिए इसको इसको कढा ठीक है फ्रोटेक्टर जो है आपको बताये गया है कि लकड़ी का या फिर सेलुलॉइड का बना होता है इस अगला जो दिया गया है वो सर्कुलर प्रोटेक्टर सेलुलॉइड लोग इसको ध्यान से याद रखिएगा जनरली सेलुलॉइड प्रोटेक्टर का ही प्रयोग किया जाता है जाज़तर यह आपका जो है सर्कुलर प्रोटेक्टर है बिल्कुल वृत्ताकार है तीनसो साट डिगरी का कौन इससे खीश सकते हैं और यह जो है सेमी सर्कुलर प्रो है तो यह चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा लास्ट में आप समय एक होंगा कि स्टे ओम एंड वी से थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो